मुझा राजनिती में आपनी निती साध्में के लिए पैसे खर्च करना कोई बड़ी बात नहीं है अब इस कडोरो रुपे के स्टार मारका रत को ही देख लीजिए किसी फाइस्टार होटेल से कम सुवधाई नहीं है यहाँ और लुक तो बिलकुल शाही महल वाला इस रत पर सवार होकर पुर्वांचल की राजनिती को साधने निकले हैं विकासशील इंसान पार्टी यानि वियाईपी के अध्याक्ष मुकेश सहनी एंडिया के बैठक में मुकेश सहनी को बुलावा नहीं मिला महागटबंदन में भी उनके लिए जगान नहीं है पर निकले हैं और इसमें खास है उनका ये रत जिसे इस यात्रा के लिए तयार किया गया है इसकी कीमत चार से पांच कडोर के आसपास बताई जा रही है ये रत इतना आलिशान और लगजीरियस है कि अच्छे अच्छे सुपरस्टार्स की वैनेटी वैन भी इसके सामने कमतर है बस के अंदर राजशाही ठाट वाले फरनीचर, लाइटिंग, पेंटिंग, सब कुछ है बस के अंदर के हिस्से को तीन भागों में बाटा गया है अंदर एक मीटिंग रूम भी बनाया गया है जिसमें साथ लोगों के बैठने के लिए राजशाही कुर्सी और सोफा लगाया गया है बस में ही बेडरूम और लगजीरियस बाथरूम भी बनाया गया है मनुन अंजन के लिए टीवी की भी ववस्था की गई है बस के आपर फ्लोर में भगवान कृष्ण की पेंटिंग्स भी लाइट के साथ लगाई गई है बस के बाहर मुकेश सहनी की तस्वीर के साथ ही एक टैग लाइन लिखी है बिहार जार्खंट उतर प्रदेश में निशादों ने ललका रहा है आरक्षन नहीं तो गट बंदन नहीं गट बंदन नहीं तो वोट नहीं इसके साथ ही बेहतरीन फ्रेम में शहीद जुब्बा सहनी और फूलन देवी की तस्वीर भी लगाई गई है देश की राजनेती इस वक्त दो धूरी पर चल रही है एक तरफ NDA और दूसरी तरफ महागट बंदन जो अब इंडिया बन चुका है चितनराम बांजी, उपेंद्र कुश्वाह, चिराग पासवान सरीखे नेताओं ने NDA का दामन थाम लिया है लेकिन VIP पार्टी के प्रमुक मुकेश सहनी की अब तक कहीं बात नहीं बनी है मुकेश सहनी इसी महागट बंदन सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं और मंत्री पत से हटाए भी जा चुके हैं ऐसे में शायद मुकेश को समझ नहीं आ रहा कि वो जाएं तो किसके साथ जाएं और इसलिए अब मुकेश ने एक नई लकीर खीजने की कोशिश फूलन देवी के बाहने की है अजो आप करते आया है अजो भिकने वाला है तुनको पता है विकने वाला चीज है आज पांतों में भिक राता अभी चाज जाएदा एक हजार लेगा दो आजार ने लेगा तुनको यह ऐसास है कि निसाथ का भूट बिक जाएगा और हम खड़ी दिलेगे लेकिन हम भी बिहार में मचली मारने वाले का बेटा है बहले मचली नहीं मारे हैं लेकिन हमको पता है कि कैसे मचली मारा जाता है हम चार तरह से मचली मारते हैं, एक दो बड़ा जाल लगाते हैं, बड़ा जाल से निकलते हैं, बीच-बीच में कहीं से कोई निकल गया, जब निकल जाता है, तो छोटा जाल से निकलने का कोशिश करते हैं, उससे भी बीच-बीच के बच बच गया, फिर हम लोग लास्ट में तो पूरा पानी निकल जाता है तो एक एक मचली को उठा के अटोकरी बिढ़क देते हैं वह हम लोग वो लोग है जैसे दसरत माजी ने कहा कि जब तक तोरेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे फिलहाल मुकेश सहनी के भविश्य का क्या होगा ये तो वक्त तै करेगा तब तक मुकेश सहनी के सफर के साथी का वायरल होना तो तै माना ही जा सकता है झाल